दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सबको घन किसे कहते हैं, ghan ka kshetrafal तथा आयतन दोनों निकालना समझाया जाएगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं आखिर घन मतलब क्यूब किसे कहते हैं। बारह भुजाओं से घिरी एक ऐसी आकृति जिसकी लंबाई, चौड़ाई तथा ऊंचाई सब समान हो, उसे क्या कहते हैं? घन कहते हैं या घन कहलाती है। यहाँ पर देख लीजिए हमने एक आकृति बना दिया है। यहाँ पर ये क्या है? हमारा क्यूब मतलब घन है। देख लीजिए इसकी लंबाई चौड़ाई सब बराबर है, ठीक है, सब कुछ इसमें बराबर है। मान लीजिए भुजा ये ए है तो सारी भुजाएं बराबर हो जाएंगी, सब ए होगा, ठीक है। यहाँ पर सारी भुजाएं बराबर होंगी, क्यों? क्योंकि ये घन है, घन में सभी भुजाएं बराबर होती हैं। देखिए यहाँ पर घन के छह पृष्ठ होते हैं, मतलब छह तल होते हैं। देखिए एक ये हो गया, दो हो गया, ठीक है, तीन, चार, पाँच, छः, तो क्या हो गए? छह पृष्ठ हो गए। प्रत्येक पृष्ठ एक वर्ग होता है। देख लीजिए इसी को ले लीजिए, ये क्या है? हमारा एक वर्ग है। तो आप सबको समझ में आ गया घन किसे कहते हैं, इसके बारे में हमने आपको बता दिया। अब इसके बाद देख लीजिए घन के महत्वपूर्ण सूत्र। तो पहला हमारा सूत्र है ghan ka aayatan. ghan ka aayatan बराबर सूत्र होता है भुजा का क्यूब। हमने यहाँ पर भुजा क्या माना है? भुजा ए है, तो यहाँ पर लिखेंगे ए का क्यूब। ये हो गया हमारा पहला सूत्र। इसके बाद देखिए दूसरा सूत्र, घन की संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, मतलब पूरे पृष्ठ का ही क्षेत्रफल है। क्या है? छः गुणे भुजा, छः हो जाएगा, और गुणे भुजा हमने माना है ए को, तो ए का स्क्वायर, छः गुणे भुजा का स्क्वायर, ये हो गया हमारा दूसरा सूत्र। अब देखिए हमारा तीसरा सूत्र है घन का विकर्ण बराबर सूत्र है रूट में थ्री गुणे भुजा। तो यहाँ पर लिख सकते हैं रूट में थ्री और ए, ए हमारा है भुजा। ये हो गया हमारा तीन सूत्र। अगर जो आप सबको घन के ये सब सूत्र समझ में आ गए हैं तो इसके बाद हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, एक घन की प्रत्येक भुजा 6 सेंटीमीटर है तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे हल या सॉल्यूशन, ठीक है। हमको देखिए क्वेश्चन में दिया है भुजा, तो यहाँ पर लिखेंगे घन की भुजा, घन की भुजा बराबर 6 सेंटीमीटर।
अब क्या कह रहा है, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल याद कीजिए। तो देखिए इसका हम एक सूत्र जानते हैं, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है छः गुणे भुजा का स्क्वायर, ठीक है। ये हम एक सूत्र जानते हैं, तो इसी सूत्र पे हम लगा देंगे, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए छः गुणे भुजा हमारा है छः का स्क्वायर कर देंगे, बस हो गया। छः गुणे, अब देखिए छः का स्क्वायर करेंगे तो छः का स्क्वायर मतलब छः का छः में गुणा, छः का छः में गुणा करेंगे तो आएगा छत्तीस, ये हो गया। अब इसके बाद देखिए छत्तीस का गुणा छः में करेंगे तो छः का गुणा छः में करेंगे तो आएगा छत्तीस के छः हासिल तीन आ गया। तीन का गुणा छः में करेंगे छः त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह तीन होता है इक्कीस, तो हमारा आ गया दो सौ सोलह क्या वर्ग सेंटीमीटर। देखिए मात्रा कैसे लिखते हैं, तो देखिए हमारा जो है भुजा सेंटीमीटर में था और क्षेत्रफल हमेशा वर्ग होता है, तो हमने लिख दिया वर्ग सेंटीमीटर, तो आंसर आ गया हमारा दो सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर। देखिए हमारा दूसरा क्वेश्चन है, एक घन के सतह का क्षेत्रफल डेढ़ सौ वर्ग मीटर है तो आयतन क्या होगा। देखिए आयतन निकालने के लिए हमको भुजा चाहिए और क्वेश्चन में भुजा नहीं दिया है, तो सबसे पहले हम भुजा निकालेंगे। देखिए यहाँ पर दिया है घन के सतह का क्षेत्रफल, तो यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले हल लिखेंगे। देखिए घन के सतह का क्षेत्रफल का सूत्र होता है, तो यहाँ पर लिखेंगे घन के सतह का क्षेत्रफल बराबर सूत्र होता है, हमने बताया है छः गुणे भुजा का स्क्वायर, ये होता है हमारा सूत्र। अब देखिए हमको घन के सतह का क्षेत्रफल पता है, क्या है डेढ़ सौ, ठीक है, छः गुणे भुजा का स्क्वायर। यहाँ से हम भुजा निकालेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा भुजा बराबर डेढ़ सौ बटे छः, लेकिन अंडर रूट में। हमने कैसे किया ये जान लीजिए। देखिए छः को हमने दूसरे साइड भेज दिया, भाग में हो गया, ये स्क्वायर जो है दूसरे साइड जाएगा, रूट में बदल जाएगा। अब देखिए डेढ़ सौ में छः से भाग देंगे तो आएगा रूट में पच्चीस, और रूट में पच्चीस का रूट निकालेंगे या वर्गमूल निकालेंगे तो आएगा पाँच। तो हमारा भुजा निकल के आ गया पाँच क्या मीटर आएगा, क्योंकि यहाँ पर वर्ग मीटर है तो ये मीटर हो जाएगा। अब देखिए हमको भुजा पता है तो हम आयतन निकालेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे ghan ka aayatan आयतन बराबर सूत्र क्या होता है? भुजा का क्यूब। देखिए हमको भुजा पता क्या है, पाँच सेंटीमीटर, तो पाँच का क्यूब करेंगे, मतलब पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, पाँच का तीन बार गुणा होगा, तो गुणा करते हैं, पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, क्या मीटर क्यूब, क्योंकि ये आयतन है, आयतन हमेशा क्यूब में होता है और हमारा मात्रक है मीटर, तो हो जाएगा मीटर क्यूब। ये हो गया हमारा आंसर। तो हमारा आ गया ghan ka aayatan बराबर 125 मीटर क्यूब। अगर जो आप सबको ghan ka aayatan तथा क्षेत्रफल दोनों निकालना समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।